नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में जिसका नाम है साहित्य सौंदर्य। साहित्य सौंदर्य में आज हम अलंकार पढ़ने जा रहे हैं। तो अलंकार क्या है? अलंकार का शब्दशः अर्थ है आभूषण, अर्थात गहना। गहना व्यक्ति क्यों पहनता है? सुंदर लगने के लिए। उसी प्रकार अलंकार जो है काव्य में सुंदरता अथवा सौंदर्य का बोध कराते हैं। अलंकारों के प्रयोग से कविता के सौंदर्य में वृद्धि होती है, वह गाने योग्य बनती है, उसमें तुकबंदिता का गुण आ जाता है और उसके भाव दिल को छू जाते हैं, वह सालों साल तक हमें याद रहती है। अलंकार के दो भेद माने गए हैं मुख्य रूप से, शब्द अलंकार और अर्थालंकार। जब काव्य में शब्दों के चमत्कार से विशिष्ट शाब्दिक सौंदर्य प्रस्तुत किया जाता है तो वहाँ पर शब्द अलंकार होता है। और अर्थालंकार क्या है? जब काव्य में शब्दों की ऐसी योजना की जाए जिसका सौंदर्य अर्थ के आधार पर उपस्थित हो तो वहाँ पर अर्थालंकार होता है। अब शब्दालंकार का एक उदाहरण देख लेते हैं। रघुपति राघव राजा राम। यहाँ पर शब्दों की ऐसी योजना की गई है कि प्रत्येक शब्द र वर्ण से शुरू हो रहा है। अर्थालंकार में हनुमान की पूंछ में लगन न पाई आग, लंका सिगरी जल गई, गए निशाचर भाग। इसमें जो है हनुमान के सामर्थ्य, हनुमान जी की विशेषताओं का वर्णन है कि उनमें कितना बल है और कितने शक्तिशाली हैं वे। शब्दालंकार। शब्दालंकार का पहला उदाहरण हम लेते हैं अनुप्रास अलंकार, जो कि ज़्यादातर कविताओं में पाया जाता है। जब काव्य पंक्ति में दो या दो से अधिक शब्द एक ही वर्ण से शुरू होते हों तो वहाँ पर शब्दालंकार होता है। उदाहरण है, चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही थी जल थल में। तो यहाँ पर चारु, चंद्र और चंचल च वर्ण से शुरू हो रहे हैं, अतः हुआ अनुप्रास अलंकार। यमक अलंकार, जब एक ही शब्द का दो बार प्रयोग हो और दोनों बार उसके अर्थ भिन्न भिन्न हो तब वहाँ पर होता है यमक अलंकार। इसका सबसे जाना माना उदाहरण है काली घटा का घमंड घटा। यहाँ घटा शब्द का दो बार प्रयोग हुआ है। पहले घटा का अर्थ है बादल, दूसरी घटा का अर्थ है कम होना। तो काली घटा का घमंड घटा का अर्थ यहाँ ये है कि नायिका ने जब अपने काले काले बाल खोले तो घमंड जो है घटाओं का भी घट गया। घटाएं अब तक सोचती थी कि हमसे ज़्यादा काला कोई और है ही नहीं, और जब उन्होंने नायिका के काले काले बाल देखे तो उनका घमंड कम हो गया। अगले उदाहरण की ओर पहुँचते हैं हम श्लेष अलंकार का। श्लेष अलंकार क्या है? श्लेष शब्द का अर्थ होता है चिपचिपा, इसलिए श्लेष अलंकार का अर्थ हुआ जहाँ एक शब्द के साथ अनेक अर्थ चिपके हों। शब्द एक है किंतु दो से ज़्यादा अर्थ या दो अर्थ उस पर चिपके हुए हैं।
हाँ तो श्याम रंग में चुराई चित चोरा चोरी रे। यहाँ गोपिका का वर्णन है, वह होली खेल कर आई है, उसकी चुनरी श्याम रंग अर्थात काले रंग की हो गई है, क्योंकि एक के ऊपर एक बहुत सारे रंग जब पड़ते हैं, लाल, नीला, पीला, हरा, गुलाबी, तो वह श्याम रंग अर्थात काले रंग की हो जाती है। तो यहाँ श्याम रंग के दो अर्थ है। एक अर्थ है श्याम के प्रेम का रंग, अर्थात चोरी चोरी वह अपने हृदय को श्याम के प्रेम के रंग में रंग आई है। और दूसरा अर्थ है काला रंग, अर्थात ज़्यादा रंग पड़ने के कारण चुनरी का रंग काला हो चुका है। हमारा अगला अलंकार है पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार। हर अलंकार को हम उसके नाम से ही पहचान सकते हैं। पुनरुक्ति, पुनर् अर्थात बार बार, उक्ति अर्थात बोलना। जब किसी काव्य पंक्ति में बात पर वजन या अतिरिक्त प्रभाव डालने के लिए शब्द का दो या दो से अधिक बार प्रयोग होता है, तब वहाँ पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार होता है। आइए तो उदाहरण देख लेते हैं। झहरी झहरी झीनी बूंद है परती मानो, गहरी गहरी घटा छाई है गगन में। झहरी झहरी दो बार बोलने से ऐसे लग रहा है बड़ी झीमी झीमी मध्यम मध्यम सी वर्षा यहाँ पर हो रही है। गहरी गहरी दो बार कहने से ऐसा लग रहा है वाकई में घटाएं अर्थात बादल बहुत काले काले छाए हुए हैं। तो दो बार बोलने से उस पर अतिरिक्त प्रभाव पड़ता है हमारे मन पर उसका। स्वर मैत्री अलंकार, जैसा कि इसका नाम है स्वर मैत्री, यहाँ पर मित्रता हो गई है स्वरों के बीच। मित्रों की क्या विशेषता होती है कि एक मित्र जो बोल रहा है वही बात दूसरा मित्र कहता है, उनके बीच मित्रता है। तो स्वर मैत्री में स्वरों के बीच मित्रता है। जब एक काव्य पंक्ति में बीच बीच में एकाधिक शब्द तुकबंदी करते हो तब वहाँ पर स्वर मैत्री अलंकार होता है। उदाहरण है, अन्न न भावे नींद न आवे गृह बंध धरे न धीर रे। यहाँ पर भावे आवे धरे, इन शब्दों में अय स्वर से जो है अंत हो रहा है, इसलिए यहाँ हुआ स्वर मैत्री अलंकार। अर्थालंकार की ओर हम बढ़ते हैं। अर्थालंकार का जाना माना उदाहरण मानवीकरण अलंकार। मानवीकरण अलंकार क्या होता है? प्रकृति, पशु पक्षी अथवा निर्जीव वस्तुओं में मानव गुण का आरोपण होने पर उस रचना में मानवीकरण अलंकार होता है। अर्थात प्रकृति, पशु पक्षी और निर्जीव वस्तुओं को जब मनुष्य के रूप में देखा जाता है और मनुष्य की सी चेष्टाएं उन पर आरोपित की जाती है तो वहाँ होता है मानवीकरण अलंकार। उदाहरण देख लेते हैं। तुंग हिमालय के कंधों पर छोटी बड़ी कई झीलें हैं। हिमालय जो है पर्वत है, वह कोई मनुष्य नहीं, फिर भी उसके कंधे पर झीलें लटक रही है, कवि कहता है। तो यहाँ पर हिमालय को मनुष्य के रूप में देखा गया है, जैसे कोई झीलें शॉल के रूप में उसके कंधे पर लटक रही हो। यहाँ कवि ने हिमालय का मानवीकरण किया है।
अतिशयोक्ति अलंकार को हम ऐसे समझेंगे, अतिशय उक्ति। अतिशय मतलब बहुत ज़्यादा, उक्ति मतलब बोलना। जब किसी बात को इतना बढ़ा चढ़ाकर बोला जाए कि वह असंभव लगने लगे, तब वहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार होता है। उदाहरण है, हनुमान की पूंछ में लगन न पाई आग, लंका सिगरी जल गई, गए निशाचर भाग। इस काव्य में उस दृश्य का वर्णन है जब हनुमान जी लंका गए। हनुमान जी की पूंछ में यहाँ पर आग लगाने का प्रयास किया गया और उस पूंछ का एक बाल भी नहीं जला और उसी पूंछ से हनुमान जी ने पूरी लंका को जला दिया। तो ये असंभव सा जान पड़ता है। हनुमान जी की वीरता का और शौर्य का इतना बढ़ चढ़ कर वर्णन किया गया है कि वह असंभव सा प्रतीत होता है, इसलिए यहाँ अतिशयोक्ति अलंकार है। अगले हमारे तीन अलंकार हैं, उपमा, उत्प्रेक्षा तथा रूपक अलंकार। इसे याद रखने के लिए एक ट्रिक देना चाहूँगी कि आप इन तीनों को बहनों के समान देखिए। तीनों का काम है तुलना करना। उपमा, उत्प्रेक्षा और रूपक तीनों बहनें हैं। उपमा छोटी बहन, उत्प्रेक्षा मझली बहन और रूपक अलंकार जो है सबसे बड़ी बहन है। तो आइए इनकी परिभाषा देख लेते हैं। जहाँ उपमेय की तुलना उपमान के साथ कुछ समानता के आधार पर की जाए वहाँ होता है उपमा अलंकार, और यहाँ तुलना सा, सी, से के माध्यम से की जाती है। उदाहरण है, खिली हुई सी हवा आई, फिरकी सी आई और चली गई। तो सी के साथ हवा और फिरकी के बीच तुलना की गई है, तो उपमा अलंकार हुआ। उत्प्रेक्षा अलंकार, जहाँ उपमेय में उपमान की संभावना दर्शाई जाए वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। यहाँ जानो मानो जैसे ज्यों मनहु आदि शब्दों के द्वारा जो है दो संज्ञाओं के बीच तुलना की जाती है। रूपक अलंकार क्या है? बहुत अधिक साम्य होने के कारण उपमेय और उपमान का भेद खत्म हो जाता है और इतना साम्य है जिसके कारण प्रस्तुत को अप्रस्तुत का नाम दे दिया जाता है, वहाँ होता है रूपक अलंकार। तीनों के उदाहरण भी देख लेते हैं। एक ही उदाहरण मैं तीनों में देना चाहूँगी यहाँ पर, जिससे आपको हमेशा के लिए ये वह याद रह जाएगा। झांसी की रानी की तुलना शेरनी के साथ की गई है इस वाक्य में, तो तीनों तरह से देख लेते हैं। उपमा में कैसे होगी? झांसी की रानी युद्ध के मैदान में शेरनी सी लड़ी। अब शेरनी और झांसी की रानी की तुलना यहाँ सी शब्द से की गई है, इसलिए उपमा अलंकार। झांसी की रानी युद्ध के मैदान में ऐसे लड़ी मानो कोई शेरनी हो। मानो के साथ यहाँ पर तुलना की गई है शेरनी और झांसी की रानी के बीच, तो यहाँ हुआ उत्प्रेक्षा अलंकार, रूपक अलंकार। झांसी की शेरनी युद्ध के मैदान में खूब लड़ी, तो यहाँ पर झांसी की शेरनी कह दिया गया है किसे? झांसी की रानी को। मतलब यहाँ पर रानी का नाम कहीं भी नहीं लिया, फिर भी हम पहचान गए कि ये शेरनी को कोई और नहीं बल्कि झांसी की रानी ही है। तो रूपक अलंकार में जो शब्द रखा जाता है वह शब्द किसी और की ओर संकेत कर रहा होता है।
एक उदाहरण और रूपक अलंकार का देख लेते हैं। हेम कुंभले उषा सवेरे, भरती ढुलकाती सुख मेरे। हेम कुंभ सोने का घड़ा लेकर उषा रूपी नायिका सुबह सुबह आई है, पूरे भारतवर्ष पर सुख की वर्षा कर रही है। तो कवि कहते हैं हेम कुंभ कौन है यहाँ पर? हेम कुंभ अर्थात सोने का घड़ा अर्थात सूर्य। सूर्य को हेम कुंभ कहा गया है, सूर्य का कहीं भी नाम नहीं लिया गया। तो रूपक अलंकार में यही होता है कि जो शब्द वहाँ पर रखा जाता है वह किसी और की ओर संकेत करता है। तो उम्मीद करती हूँ आपको सभी अलंकार बड़ी अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे और छोटी-छोटी ट्रिक्स को यदि आप याद रखेंगे तो निश्चित तौर पर यह अलंकार आपके मन में बस जाएंगे। तो आइए अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार।